Hello friends, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे मोस्ट पॉपुलर streetfood की रेसिपी। आज हम बनाएंगे chatpati. इसे बनाने का तरीका बहुत ही आसान है और ये जो chatpati है ये खट्टी मीठी तो बनती ही है, साथ ही में बहुत ही स्पाइसी और लजीज होती है। जब आप इसे अपने घर पर एक बार ट्राई करेंगे तो बार-बार बनाने को दिल चाहेगा। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। chatpati बनाने के लिए हमने यहाँ पर सोक किए हुए चने लिए हैं। हमने इस कप से मेज़र करके एक कप चने लिए और इन चनों को हमने ओवरनाइट भिगो दिया था। अब हम इनको बॉईल करेंगे। चनों को बॉईल करने के लिए हम प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे और हम इसमें ऐड करेंगे तकरीबन डेढ़ ग्लास पानी। प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक और बॉईल करेंगे। जब तक चने बॉईल हो रहे हैं हम दूसरी तैयारियां कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने 25 ग्राम इमली और 100 ग्राम गुड़ को डेढ़ ग्लास गर्म पानी में 15 मिनट के लिए भिगो दिया था। जिस पानी में हमने इमली और गुड़ को सोक करके रखा था उसे हम छन्नी की मदद से छान लेंगे। इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके ये पानी ऐड करेंगे और चम्मच की मदद से चलाते हुए अच्छे से हमें इस पानी को दूसरे बर्तन में इकट्ठा कर लेना है। तो इस तरह हमने छन्नी की मदद से और चम्मच से चलाते हुए इमली और गुड़ के पानी को अच्छे से छान लिया है। अब हम बेसन की स्लरी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने दो टेबलस्पून बेसन लिया है। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसकी एक स्मूथ स्लरी बना लेंगे। ये देखिए, हमने बेसन की बिल्कुल स्मूथ स्लरी बना ली है जिसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। तो यहाँ पर हमने तीन टेबलस्पून तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून राई और राई को तेल में चटकने देंगे। देखिए, राई जब तेल में अच्छे से चटक जाए तब आप इसमें दस से बारह कड़ी पत्ते भी ऐड कर सकते हैं। इसमें हम ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट और एक मिनट के लिए हम तेल में इसे भून लेंगे।
अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने डेढ़ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ली है और लिया है एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून नमक। देखिए, चटपटी बहुत स्पाइसी होती है, इसलिए हमने लाल मिर्च की क्वांटिटी ज़्यादा रखी है। लाल मिर्च की मात्रा आप अपने हिसाब से मेज़र कर सकते हैं। और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके लो फ्लेम पर इन मसालों को तेल में अच्छे से भून लेंगे। तो हमने लो फ्लेम पर इन मसालों को पाँच मिनट तक अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बॉईल किए हुए आलू। तो हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके इस तरह के पीसेस में कट कर लिया। मसाले के साथ आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे बॉईल किए हुए चने। तो ये जो चने हैं, हम इसे इसके पानी के साथ ही ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कुछ देर तक इन मसालों के साथ आलू और चनों को पकाएँगे। मसालों के साथ हमने आलू और चने को तकरीबन पाँच मिनट के लिए पका लिया है। आप देख सकते हैं कि इसका जो तेल है वो सरफेस पर आने लगा है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे हमारी तैयार की हुई बेसन की स्लरी, क्योंकि हमने स्लरी को पहले से बना के रखा हुआ है, इसलिए हम इसे ऐड करते वक्त एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हम इसमें ऐड करेंगे एक कप यानी कि 200 सौ जितना पानी, मिक्स कर लेंगे। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा तैयार किया हुआ इमली और गुड़ का पानी। इसकी क्वांटिटी तकरीबन डेढ़ ग्लास जितनी है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने देंगे। हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे लो फ्लेम पर पकने देंगे। देखिए, इस स्टेज पर आप चेक कर लें, अगर आपको इसमें खटास ज़्यादा लग रही हो तो आप इसमें अपने हिसाब से चीनी भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे तकरीबन 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी को हमें कुछ ऐसा रखना है। इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे, नहीं तो ये गाढ़ी हो जाएगी। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून चाट मसाला। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो खाने के लिए तैयार है खट्टी मीठी व स्पाइसी चटपटी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब किए बिना और बेल आइकन दबाए बिना ना जाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।